हेले दोस्तों, मैं आज यादाव एक बाव फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ इस नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ आकरी महभबत पहला प्यार और पहली महभबत के बारे में तो बहुत लोग ने लिखा होगा, बहुत लोग ने सुना होगा इसलिए मैंने सुते कुछ अलग करते हैं और मैंने आपकी महभबत लिखी जोगी मैं आपको सामने लेके हाजिर हूँ तो poetry स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो लाइने सुनाना चाहता हूँ और फर्माईएगा ये प्यार भी के ऐसी चीज है कब हो जाता है पता ही नहीं जलता प्यार की एक जलत पाने के लिए प्रेमी अपनी जान प्या जाता है तुम मानो या ना मानो मगर हकीकत है इश्क हर इनसान की जरूरत है जरा मेरे महफिल में बैठ कर तो देखो जिन्दगी कितनी होपसूरत है ये थी दो लाइने जो मैंने आपके लिए कही तो आप स्टार्ट करता हूँ आखरी मौपत के बारे में क्योंकि मैं आखरी मौपत दे बिलीव करता हूँ इसलिए मैंने आखरी मौपत लिखी है और रिस्टार्ट करता हूँ आज की परेटरी तेरी पहली मौपत होने का गम नहीं मैं तो तेरी आखरी मौपत होना चाहता बहुत खुश नसीब होते हैं वो जिनका पहली महबत ही उनकी आखी महबत होता है पर ऐसा बहुत ही कम देखने के मिलता है कि किसी के पहली महबत ही उसकी आखी महबत हो अक्सर लोग कहते हैं कि पहला प्यार बहुत सच्चा होता है अक्सर लोग कहते हैं कि पहला प्यार सच्छा होता है लेकिन मेरी नजरों में पहला प्यार कच्छा और दुसरा प्यार ही सच्छा होता है जो तोडने से भी ना तूटे तेरे जिंदिगी की वो डोर बनना चाहता हूं जो तोड़ने से भी ना तूटे, तेरी जिन्दगी की वो डोर बढ़ना चाहता हूँ तेरी पहले मौबत होने का गाम नहीं, मैं तो तेरी आखरी मौबत होना चाहता हूँ प्यार वो नहीं जो दो दिन के कस्मे वादे करके, तीसरे दिन ही तूट जाता है प्यार वो नहीं जो दो दिन के कर्समे वादे करके तीसरे दिन ही टूट जाता है प्यार तो वो है जो साथ फेरो के बाद भी साथ निमाता है मैं भी तेरे जिन्दगी में तेरे लाइट रहे हैं